श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 12 अगस्त 2024 को सोमवार की अष्टमी है और इस दिन आप लोगों को बेलपत्र की माला वाला उपाय ज़रूर करना चाहिए। अब दोस्तों, हम इस वीडियो में बेलपत्र की माला वाला उपाय तो समझेंगे ही समझेंगे, क्योंकि दोस्तों आप लोगों के बहुत प्रश्न आते हैं कि भाई हमें बेलपत्र की माला वाला उपाय अच्छे से समझाइए, क्योंकि ये उपाय हम करना चाहते हैं, क्योंकि ये उपाय पंडित जी ने अपनी अपनी अभी की कथा में बताया हुआ है, जो कि बिल्कुल नया है, ठीक है। पर उससे पहले दोस्तों इस बार हम लोग जान लेते हैं कि भाई बारह अगस्त के दिन क्या सच में सोमवार की अष्टमी है? तो दोस्तों इसका जवाब है हाँ, 12 अगस्त के दिन सोमवार की अष्टमी है। पर दोस्तों आप लोग ध्यान रखना, 12 अगस्त के दिन सुबह सात बजकर पचपन मिनट के बाद से सोमवार की अष्टमी शुरू हो जाएगी, जो कि अगले दिन 13 अगस्त तक यहाँ पर चलने वाली है सुबह 9 बजे तक, ठीक है। तो भाई कहने का मतलब क्या है कि 12 अगस्त के दिन सोमवार की अष्टमी तिथि पड़ रही है, पर सुबह के सात बजकर पचपन मिनट के बाद से, मतलब जो भी आप लोग सोमवार की अष्टमी के उपाय करना चाहते हो वो आपको 12 अगस्त के दिन सुबह सात बजकर पचपन मिनट के बाद करने होंगे, तो वो उपाय आपके सोमवार की अष्टमी में यहाँ पर आ जाएंगे और आप लोगों को यहाँ पर उपाय का फल भी जरूर मिलेगा, ठीक है। तो ये बात आप लोग समझ गए दोस्तों। 12 अगस्त के दिन सोमवार की अष्टमी पड़ेगी और उस दिन आप लोग बेलपत्र की माला वाला उपाय बिल्कुल कर सकते हो। अब ये बेलपत्र की माला वाला जो उपाय है दोस्तों, इसमें आपको एक बात का ध्यान रखना होता है कि ये जो बेलपत्र की माला वाला उपाय है, इसमें आप लोगों को बेलपत्र खुद से लेकर नहीं जाना होता है, ये आपको शिव जी के ही मंदिर में मिलती है जो कि शिवलिंग पर चढ़ी हुई होती है। और ना इस उपाय में आप ऐसा कर सकते हो कि भाई आप खुद से अपनी बेलपत्र लेकर आपने चढ़ाई और फिर उससे उपाय कर लिया, उससे उपाय नहीं होगा। शिव जी पर चढ़ी हुई पहले से जो बेलपत्र होंगी उन्हीं से आप लोग अपना यह वाला यहाँ पर उपाय करोगे, ठीक है। तो अब करना किसको है उपाय वो भी सुन लीजिए। तो देखो, घर में कोई एक सदस्य भी इस उपाय को कर सकता है, घर के सभी सदस्य भी एक एक करके अपने लिए ये वाला उपाय कर सकते हो। और घर का कोई परि-, मतलब बड़ा सदस्य घर की सुख और शांति के लिए अगर उपाय कर रहा है तो भाई वह घर का जो बड़ा सदस्य होता है वह ये वाला उपाय कर सकता है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, अपने पूरे घर परिवार की सुख और शांति के लिए, है ना। तो करना क्या है, इस उपाय को आप सोमवार की अष्टमी के दिन सुबह भी कर सकते हो, शाम भी, शाम को भी कर सकते हो। देखो इस बार की जो सोमवार की अष्टमी है वो बड़ी ही खास है। सावन महीने का चौथा सोमवार है, सावन महीने का सोमवार है और सावन महीने के सोमवार की अष्टमी ही पड़ रही है। तो भाई इससे बड़ा और महासंयोग आपने शायद कभी नहीं देखा होगा, इसलिए इस मौके को अपने हाथ से मत जाने देना और इस दिन बेलपत्र की माला वाला उपाय जरूर करना। अब ये जो बेलपत्र की माला वाला उपाय है ये कैसे करना है वो आप लोग ध्यान से सुनिए। देखिए इस बेलपत्र की माला वाले उपाय को आप सुबह भी कर सकते हो, शाम के समय प्रदोष काल में भी कर सकते हो, ठीक है। अब बेलपत्र की माला वाले उपाय को करने के लिए जो सामग्री आपको लेना है वो मात्र एक कच्चा सूत लेना है या कच्चा धागा जिसे आप लोग कहते हो वो लेना है, ठीक है। क्योंकि इसमें हमें बेलपत्र अपने साथ में लेकर नहीं जाना है। बेलपत्र वही होंगी जो शिवलिंग पर पहले से चढ़ी हुई होंगी। एक दो बेलपत्र आप अपनी पूजन सामग्री के लिए लेकर जा सकते हो, पर इससे ज़्यादा लेकर नहीं जा सकते हो, ठीक है।
पहले से जो बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ी हुई होंगी उन्हीं से आप लोग अपना ये वाला जो उपाय है इसे करोगे, ठीक है। तो करना क्या है, चाहे सुबह उपाय करो चाहे शाम को करो। देखो शाम को जा रहे हो तो अपने साथ में कम से कम एक गोलबाती का शुद्ध देसी गाय का घी का दीपक जरूर लेकर जाना, ठीक है। तो उपाय सुबह करो चाहे शाम को करो, विधि सेम ही रहेगी, उसमें कोई बदलाव नहीं रहेगा। जैसे ही आप लोग शिव जी के मंदिर में 12 अगस्त के दिन इस उपाय को करने के लिए पहुंचते हो तो सबसे पहले जाकर आप भगवान के दर्शन करना, उनकी पूजन अर्चना करना, ठीक है। पहले आप जो भी पूजन अर्चना करना चाहते हो पहले वो करना, उसके बाद आप लोग अपना ये वाला उपाय करना, ठीक है। उपाय करने के लिए आप लोगों को मात्र शिव जी की शिवलिंग के पास में आकर बैठ जाना है, ठीक है। कहाँ पर बैठोगे? शिवलिंग के पास में आकर बैठ जाओगे, है ना। शिवलिंग के पास में आकर जैसे ही आप लोग बैठ जाते हो भाई, उसके बाद जो आपका सबसे पहला काम रहेगा वो ये रहेगा कि आप अपना जो भी कच्चा सूत है, जो भी लेकर आए हुए हो बेलपत्र की माला बनाने के लिए, क्योंकि हम हाथ से तो ऐसे बना नहीं सकते, कुछ ना कुछ धागा तो हमें चाहिए। तो पूजन में इस्तेमाल होने वाला जो कच्चा सूत होता है, जो कि आपको पूजन वाली दुकान पर आराम से मिल जाता है, वो लेकर आना है, ठीक है। कुछ लोगों ने ऐसे भी कमेंट्स किए क्या भैया हम मौली लेकर आ सकते हैं, आटी लेकर आ सकते हैं, लाल धागा लेकर आ सकते हैं जो पूजन में इस्तेमाल हो सकता होता है, तो हाँ बिल्कुल लेकर आ सकते हो। और पंडित जी ने कच्चे सूत का बोला है तो भाई वो भी आप लोग लेकर आ सकते हो, है ना। बाकी मोली वगैरह, लाल धागा, आटी वगैरह भी लेकर आ सकते हो, उससे भी अपना उपाय कर सकते हो। तो अपना वह जो कच्चा सूत है उसे निकाल लेना, ठीक है। निकालने के बाद आप लोग क्या करना, अपनी सबसे पहले बेलपत्र को उठा लेना। कितनी बेलपत्र हमें इस मतलब माला को बनाने में लगेंगी, कम से कम 10 या 11, है ना। तो भाई अपनी 11 बेलपत्र जो है आप लोग चुन लेना और 11 बेलपत्र जो है शिवलिंग के ऊपर से भगवान से आज्ञा लेकर, भगवान से बोलना कि भगवान हमें बेलपत्र की माला बनाना चाहते हैं, इसलिए हम आपके ऊपर से बेलपत्र उठा रहे हैं। तो भाई 11 बेलपत्र जो है आप लोग शिवलिंग के ऊपर से उठा लेना, अच्छी बिना खंडित, जो खंडित ना हो, ठीक है। 11 बेलपत्र को उठाने के बाद उनको धो लेना, धोने के बाद ही अपने इस उपाय में प्रयोग में लेना, ठीक है। 11 बेलपत्र धो लो, उसके बाद में अपने सामने रखना, आप अपनी बेलपत्र की माला बनाना शुरू करना। बेलपत्र की माला बनाने के लिए जब सबसे पहले आप अपने कच्चा सूत उतना बड़ा निकाल कर तोड़ लो जितने बड़े की आप माला बनाने वाले हो, ठीक है। मतलब पहले से ही तोड़ कर रख लो, आपको फिर बाद में ना तोड़ना पड़े, है ना। तो कच्चा सूत या लाल धागा जो भी आप लेकर आए हो उसको पहले से तोड़ कर रख लो कि हाँ भाई इतनी बड़ी शिवलिंग और इतनी बड़ी हम माला बना रहे हैं ना। उसके बाद तोड़ने के बाद आपको क्या करना है, इस बेलपत्र की माला को बनाने बनाते समय आपको सुई का उपयोग नहीं करना, ध्यान रखना है इस बात का, ना, ना तो सुई गुप होना है, ठीक है। इस बेलपत्र की माला को हम बेलपत्र की डंडियों के सहारे बनाएंगे, है ना। तो करना क्या है, सबसे पहले आप अपना कच्चा सूत ले लो, उसकी थोड़ी सी शुरुआत की जगह छोड़ो एक छोर की, उसके बाद में उस ही धागे में अपनी पहली बेलपत्र को उठाओ और पहली बेलपत्र की जो डंडी है, पीछे वाली साइड की जो डंडी है, उस डंडी में अपना जो कच्चा सूत है उसे बांधो, है ना, बांधो। उसके बाद में अगर ना भी बंधे, छूट रही है तो भाई एक गठान आप लोग बांध सकते हो, एक से ज़्यादा मत बांधना, एक गठान आप लोग बांध देना, ठीक है। उसके बाद में आप लोग उसी कच्चे सूत में थोड़ी सी जगह छोड़ना, अपनी दूसरी बेलपत्र उठाना और दूसरी बेलपत्र का जो है कच्चा सूत वहाँ पर लपेट देना, मतलब बांध देना, ठीक है। फिर उसके बाद थोड़ी सी जगह फिर छोड़ना, फिर अपनी तीसरी बेलपत्र बांधना, फिर थोड़ी जगह छोड़ना, फिर चौथी, फिर थोड़ी जगह छोड़ना, फिर पाँचवीं, फिर छठवीं, फिर सातवीं, फिर आठवीं, फिर नौवीं, फिर दसवीं और फिर ग्यारहवीं, है ना। इस तरीके से आपको थोड़ी थोड़ी जगह छोड़कर अपने कच्चे सूत में ही जो है उस उन बेलपत्र की डंडियों में जो है आपको धागा बांधते जाना है। ना भी बंधे तो एक एक गट्ठन आप लोग बाँध सकते हो, उससे ज़्यादा मत बांधना। इस तरीके से आपकी ग्यारह बेलपत्र आपके एक कच्चे सूत में बन जाएँगी और आपकी माला जो है एक तरीके से तैयार हो जाएगी, ठीक है। तो भाई आप लोगों की इस माला की या इस कच्चे सूत के जो दोनों साइड के आप छोर है, आपको इनको बाँध देना है, क्योंकि अब वो आपको माला तैयार करना है ना, तो दोनों साइड के छोरों को आपको बाँध देना है। बांधने के बाद आपकी जो बेलपत्र की माला है वो तैयार हो जाती है, ठीक है। बेलपत्र की माला तैयार होने के बाद दोस्तों मात्र आपको ये करना है कि शिवलिंग जो होगी आपके सामने, आप जिस शिव मंदिर में गए हुए होगे वहाँ पर जो शिवलिंग होगी उसी शिवलिंग के ऊपर आपको इस बेलपत्र की माला को समर्पित कर देना है, मतलब पहनाना है। समर्पित करने का मतलब कि आप लोगों को शिवलिंग को माला पहनाना है, ठीक है। शिवलिंग को माला पहनाने के बाद दोस्तों क्या करना है, भगवान के सामने वहीं पर पास में बैठ जाना है। आप इस उपाय को करने के बाद मनोकामना अगर ना भी बोलो ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर आपने कुछ मांगा तो आपको सिर्फ उतना मिलेगा, पर अगर आपने इस उपाय करने के बाद कुछ नहीं मांगा तो इतना कुछ मिलेगा जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं करी हुई होगी। तो आपको इस बेलपत्र की माला को बनाने के बाद शिवलिंग पर चढ़ा देना है, मतलब शिवलिंग को पहना देना है। शिवलिंग को पहनाने के बाद शिवलिंग के पास में ही बैठकर दो मिनट श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का आपको जाप कर लेना है, ठीक है। जाप करने के बाद आपका ये वाला उपाय यहाँ पर पूरा हो जाता है। देखो ये वाला उपाय सभी लोग नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस वाले उपाय को करने के लिए आपको बेलपत्र की आवश्यकता पड़ेगी, जो आप खुद से लेकर नहीं जा सकते, आपको शिवलिंग पर चढ़ी हुई मिलने चाहिए। इसलिए एक तरीके से आप कह सकते हो ये वाले उपाय सिर्फ किस्मत वाले लोग ही कर सकते हैं, क्योंकि शिवलिंग पर जब बेलपत्र चढ़ी हुई होंगी तभी आप लोग अपना ये वाला उपाय कर सकते हो। कम से कम आप दस ग्यारह बेलपत्र तो मानकर चलना, उतनी बेलपत्र के तो यहाँ पर आपको माला बनानी ही बनानी है। आप घर से अपनी बेलपत्र लेकर बिल्कुल नहीं जा सकते, शिवलिंग पर जो बेलपत्र चढ़ी हुई है भाई उनसे ही आप लोगों को अपना उपाय करना पड़ेगा। एक दो बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ाने के लिए लेकर जा सकते हो, उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों ध्यान रखना, इस बेलपत्र की माला में आपको सुई का उपयोग नहीं करना है, बेलपत्र की डंडी के सहारे से ही आप लोगों को माला बनाना है, ठीक है। माला बनाने के बाद शिवलिंग को पहना देना है और भगवान से प्रार्थना करके भगवान को धूप देकर वहां से उठकर सीधा अपने घर पर आ जाना है। और यहाँ पर आपका ये वाला जो उपाय है बेलपत्र की माला वाला उपाय यहाँ पर पूरा हो जाता है। दोस्तों आप ये समझो कि आप बेलपत्र की माला वाले उपाय को किस दिन कर रहे हो, सावन महीने के चौथे सोमवार को, सावन महीने में पड़ने वाली सोमवार की अष्टमी को। बस ध्यान रखना सुबह के सात बजकर पचपन मिनट के बाद कर, बाद से करना, ताकि आपका ये वाला उपाय सोमवार की अष्टमी में आ जाए और भगवान आपसे प्रसन्न हो जाए और जो भी आपकी मनोकामना हो वो सब पूर्ण हो जाए। बाकी दोस्तों अगर आपको इस उपाय को करने में कोई भी दिक्कत, समस्या, परेशानी आती है तो उसे हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।